दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे जो यूजीसी की ओर से यूनिवर्सिटी व कॉलेज की परीक्षा व प्रमोशन व एडमिशन एवं रिजल्ट को लेकर जो यूजीसी की ओर से यूनिवर्सिटियों पे जो सबसे बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है, उसके बारे में आज ही अनाउंसमेंट हुआ है यूजीसी की ओर से सभी भारत के सभी यूनिवर्सिटी और कॉलेज, कॉलेजों पर। तो सारी जानकारी के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, क्योंकि ये वीडियो भारत के सभी यूनिवर्सिटी व कॉलेज छात्रों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपकी परीक्षा हो गई हो या होने वाली हो या हुई हो या ना हुई हो, तब भी सभी के लिए इम्पोर्टेंट, क्योंकि रिजल्ट, एडमिशन, प्रमोशन, परीक्षा, ये सारी इससे जुड़ी जो, जो सारी अपडेट है ये यूजीसी ने आज अनाउंसमेंट किया है, अपडेट आई है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते आपको ए टू जेड हम, हम जानकारी आपको प्रोवाइड करते हैं। तो भारत के सभी यूनिवर्सिटी के छात्र ध्यान से समझेंगे एक एक पॉइंट, क्योंकि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखते हैं क्या आया अपडेट, पढ़ते हैं, वीडियो को ध्यान समझिएगा। लिखा है यूजीसी ने, यूजीसी मैं आपको बता दूं, यूजीसी वो है जो कि सभी भारत की जितनी भी यूनिवर्सिटी और जितने भी कॉलेज हैं उन सभी को परीक्षाएँ कैसे करानी है, प्रमोशन देना है, एडमिशन कब से कराना है, ये सारे जो है ये सारे मैनेज करता है। तब जाके यूनिवर्सिटी अपने यहाँ पर कॉलेज की परीक्षाएँ कराता है, कॉलेज छात्रों को प्रमोशन देता है, इस तरह की सारी चीज़ें कराई जाती हैं। पहले यूजीसी के ऊपर से पूरी मीटिंग होती है उच्च शिक्षा मंत्री के द्वारा, ठीक है, केंद्रीय शिक्षा मंत्री जो कि आप सभी को मालूम है कौन है, ठीक है, तो वो सारी मीटिंग होती है। उसके बाद क्या डिसीजन लेना है वो फिर यूनिवर्सिटियों पर बताया जाता है कि आप अपने यहाँ छात्रों को इस हिसाब से प्रमोट कर सकते हैं, इस हिसाब से परीक्षाएँ करा सकते हैं और इस हिसाब से एडमिशन करा सकते हैं, रिजल्ट दे सकते हैं, ठीक है। तो वो है यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। ओके, इसमें क्या लिखा है, हेडलाइन पढ़ते हैं। लिखा है यूजीसी ने विश्वविद्यालय के लिए जारी किए परीक्षा निर्देश और एकेडमिक कैलेंडर, जाने एग्जाम, एडमिशन और नए सत्र की तारीखें, ठीक है। तो ध्यान समझिएगा, बहुत बड़ी अपडेट है, ठीक है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। लिखा है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने कोरोना महामारी के मद्देनजर यूनिवर्सिटी व कॉलेज की परीक्षाओं के दाखिले और नए सत्र को लेकर ताज़ा गाइडलाइन जारी की है। यूजीसी ने इसमें कहा है कि यूजीसी कोर्सेज में एडमिशन की प्रक्रिया बारहवीं की बोर्ड रिजल्ट जारी होने के बाद ही शुरू होंगी, यानी कि जो एडमिशन की यूजी यानी कि जो बीए बीएससी में जो एडमिशन लेना चाह रहे हैं वो बारहवीं की जब रिजल्ट जारी होंगे उसके बाद होंगे एडमिशन, ठीक है। और लिखा है कि C B S E I C S E व तमाम राज्य शिक्षा बोर्डों के बारहवीं के रिजल्ट इक्कीस जुलाई, ए, जुलाई एक बारहवीं के रिजल्ट इकतीस जुलाई कर दिए जाएंगे, यानी इकतीस जुलाई तक जारी कर दिए जाएंगे। यहाँ पर इन्होंने मिस प्रिंट हुआ है यहाँ पर इन लोगों से, ठीक है। तो इकतीस जुलाई तक जो रिजल्ट है वो पब्लिश कर दिया जाएगा बारहवीं वालों का इस न्यूज़ के अकॉर्डिंग, ठीक है। हालांकि अगर कोई अपडेट होती है फिर डेट बढ़ाई जाती है रिजल्ट की तो हम आपको इन्फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है। लेकिन ये देखिए लिखा है कि ऐसे में, ऐसे में सभी विश्वविद्यालय, ओके, जितने भी विश्वविद्यालय हैं उसमें अंडर ग्रेजुएट यूजी व पोस्ट ग्रेजुएट पीजी कोर्सेज में दाखिले की प्रक्रिया 30 सितंबर तक पूरी हो जानी चाहिए। यानी कि जो भी B A, B S C, B com, M M S C के एम कॉम के जो छात्र है, वो जो एडमिशन लेना है उनको अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी में, उनकी जो प्रक्रिया है वो 30 सितंबर तक पूरी कर ली जाएगी। इसलिए आप लोग ध्यान से समझिएगा कि 30 सितंबर तक आप लोग अपने एडमिशन करा लीजिएगा। ओके, और लिखा है कि कैलेंडर के मुताबिक यूजी व पीजी कोर्सेज के फर्स्ट ईयर फ्रेश बैच की कक्षाएँ नया सत्र 1 अक्टूबर 2021 से शुरू होंगी। और जो जो बारहवीं से बीए फर्स्ट ईयर में जाएंगे या फिर जो बीए फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर में जाएंगे, उन सभी की जो एग्ज़ाम यानी कि जो एग्ज़ाम हो होने के बाद जो प्रमोशन मिला, फिर एग्ज़ाम होने के बाद जो नया सत्र है वो एक अक्टूबर से चालू कर दिया जाएगी। यानी कि एक अक्टूबर से आप सभी की क्लास जो है वो स्टार्ट हो जाएंगी। और लिख और लिखा है कि मौजूदा बैच यानी यानी वो स्टूडेंट जो यूजी सेकेंड ईयर व यूजी थर्ड ईयर एवं पीजी सेकेंड ईयर में गए हैं, उनकी कक्षाएं जल्द से जल्द ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन मोड में कराई ऑफलाइन मोड में शुरू होनी चाहिए। जो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर वाले हैं उनकी जो कक्षाएं वो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन मोड में कराई जानी है। वो डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी और कॉलेज के ऊपर कि वहाँ पर कैसी व्यवस्थाएं हैं। ये देखो प्रूफ के साथ, ये देखो ट्विटर हैंडल पे यूजीसी का ट्विटर हैंडल अकाउंट है, इन्होंने ये सारी एकेडमिक कैलेंडर पूरा जारी किया है जिसमें सारी चीज़ें बताई हैं। वो हिंदी में ये सब जो इंग्लिश में लिखा है अपडेट है वो हिंदी में कन्वर्ट है, वही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। लिखा है कि इस खाली सीटों पर दाखिले इकतीस अक्टूबर तक पूरा होगा। लिखा है कि यूजीसी ने कहा कि टर्मिनल सेमेस्टर फाइनल ईयर सेमेस्टर की परीक्षाएं दो हज़ार बीस इक्कीस इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक सभी यूनिवर्सिटी व कॉलेज ऑनलाइन या offline pen pen paper mode या फिर ब्लेडेड मोड में संपन्न करा लें। परीक्षाओं का आयोजन कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का पालन करते हुए होना चाहिए। यानी कि जो 2020-21 की जो परीक्षाएं हैं वो 31 अगस्त 2021 तक सभी यूनिवर्सिटी की परीक्षाएं हो जानी चाहिए। भारत में जितनी भी यूनिवर्सिटी या फिर जितने भी कॉलेज हैं उन सभी की जो परीक्षाएं हो रही हैं या फिर होने वाली हैं वो किसी भी हर हाल में इकतीस अगस्त तक कंप्लीट हो जानी चाहिए। ठीक है, ये यूजीसी की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है। और वो सारी चीज़ें जो परीक्षाएं वो कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन को मानते हुए उनको परीक्षाएं करानी है। और लिखा है कि उच्च शैक्षणिक संस्थान एक अक्टूबर 2021 से 31 जुलाई 2000 के बीच कोविड नाइन्टीन की स्थिति और राज्य केंद्र सरकारों की गाइडलाइन ध्यान में रखकर कक्षाएं ब्रेक, परीक्षाएं सेमेस्टर ब्रेक आदि का पालन तय कर सकते हैं। ओके, और लिखा है कि महामारी के दौरान अभिभावकों के सामने आई वित्तीय परेशानी के मद्देनज़र आयोग ने विश्वविद्यालय और उच्च शिक्षा संस्थानों में निश्चित कर सुनिश्चित करने के लिए कहा कि दाखिला रद्द कराए जाने या फिर छात्रों के स्थापन के मामले में पूरी फीस वापस की जाएगी। ओके, ध्यान समझिएगा।
और इसमें मेन मेन पॉइंट जो था मैंने आप लोगों को बता दिया है कि जब परीक्षाएं कब तक सभी यूनिवर्सिटी में ख़त्म हो जानी चाहिए, कब एडमिशन होंगे और कब रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे, ये सारी जानकारी मैंने आपको बता दी है। जो भी प्रमोट हुए हैं छात्र, उनका रिजल्ट भी, जिनकी परीक्षाएं हुई उनका भी रिजल्ट इकतीस अगस्त से पहले ही जारी कर दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि इकतीस अगस्त के बाद आप सभी को मालूम है कि कक्षाएं शुरू होंगी और एडमिशन स्टार्ट होंगे, तो उसके लिए इकतीस अगस्त से पहले सभी के जो रिजल्ट है वो जारी कर दिए जाएंगे और एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। मैंने उसकी भी डेट बता दी है। हालांकि सारे जितने भी यूजीसी की ओर से जितने भी अपडेट आए थे, जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई थी, वो सारी मैंने आप लोग क्लियर कर दी हैं। अगर आपका अभी भी कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव, तो बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट में जरूर पूछिएगा। डिस्क्रिप्शन में Telegram के चैनल का लिंक है, उससे भी ज्वाइन हो सकते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।